Hello everyone, welcome to my channel Madhu ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ नेनुआ के फूल की सब्ज़ी। ये बहुत टेस्टी बनती है और इसमें बहुत सारे विटामिन्स पाई जाती है। देखिए मैंने नेनुआ लिए, नेनुआ के फूल लिया है। जिसको मैं ये जो येलो येलो है थोड़ा सा काला पड़ गया है, इसको हम अलग कर देंगे, मतलब निकाल देंगे और इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे हम। देखिए मैं कैसे साफ़ कर रही हूँ, वैसे आप लोग भी अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा। बड़ी जो डंटी है उसको तोड़ दीजिएगा। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनती है ना कि एक बार बनाइएगा तो बार बार बनाकर खाइएगा। और ये मार्केट में बहुत कॉस्टली मिलता है ये। मैं लगभग आधे के जी नेनुआ का फूल ली हूँ। देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से अलग कर लेना है। अलग कर ले, देखिए मैंने सब अलग कर लिया है। अब हम इसको वॉश करेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा डालकर हम अच्छे से वॉश करेंगे। इसको दो या तीन बार पानी बदल करके वॉश करना है ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए। देखिए मैं आप लोग भी इसी तरीके से वॉश करिएगा। तीन से चार बार पानी बदल दीजिएगा ताकि जब तक पानी साफ़ नहीं होता ना तब तक इसको मतलब अच्छे से धोते रहना चाहिए। देखिए मैंने धो लिया है। अब अब मैं बनाना स्टार्ट करूँगी। इसमें लिया दो प्याज, दो टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च तीखा के अनुसार। अब मैं एक कढ़ाई गर्म करूँगी, उसमें मैं सरसों का ऑयल डालूँगी। सरसों का ऑयल में बहुत टेस्टी बनती है। आप चाहे तो कोई भी ऑयल यूज कर सकते हैं। तेल में गर्म होने पे मैं तीन से चार लाल मिर्च और थोड़ी सी जीरा डाला है। इसको चटकने दे अच्छे से। जब ये अच्छे से चटक जाएगा तब हम डालेंगे इसमें प्याज, बारीक कटी हुई लहसुन, हरी मिर्च, इन दोनों को अच्छे से भून लेंगे। भून लेने के बाद हम डालेंगे इसमें प्याज बारीक कटा हुआ। इसमें बारीक कटा हुआ प्याज बहुत अच्छा लगता है। आप अपने शेप के अनुसार कट कर सकते हैं। इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे प्याज को। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे जो मैंने फूल वॉश करके रखा है उसको। आप चाहते इसको बॉयल करके भी डाल सकते हैं, लेकिन बॉयल करने से इसका सारा विटामिन ही निकल जाता है, तो मैंने बॉयल नहीं किया और इसको ऐसे ही पकाएंगे हम।
इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके हम दो मिनट के लिए इसको ढक देंगे मीडियम फ्लेम पे ताकि अच्छे से ये भुन जाए। देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें ऊपर से टमाटर। मैंने टमाटर पहले नहीं डाला क्योंकि ये अच्छे से भुन नहीं पाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसमें डालेंगे मसाले, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, सब्जी मसाले, थोड़े से गरम मसाले। बस इतना ही मसाले यूज़ करना है। आप चाहे तो सब्जी मसाले स्किप कर सकते हैं। धनिया जीरा पाउडर से ही बहुत टेस्टी बनती है ये। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको तीन से चार मिनट के लिए ढक के हम पकाएँगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाए। मीडियम नहीं, लो फ्लेम पे ही पकाइएगा। अब इसका मैं सीक्रेट बताऊंगी। इसमें मैंने दो चम्मच बेसन लिया है और इसको अच्छे से हम घोल लेंगे इसको अच्छे से, पतला घोल। अब इसमें आप जितना पानी डालना डालना चाह रहे हैं उतना डाल सकते हैं। देखिए मैंने इस तरीके से इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, अच्छे से घोल और बीच बीच में इसे चलाते रहिए। देखिए कितना अच्छा सब्ज़ी सॉफ्ट हो गया है एकदम सा। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। देखिए अच्छे से हम मिक्स कर दिए। अब हम डालेंगे इसमें बेसन। बेसन को डाल के अच्छे से हम चलाएंगे। थोड़ा सा हम और पानी डालेंगे। इसमें ग्रेवी आपको जितना रखना है उसके हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। मैं थोड़ा और पानी डालूंगी क्योंकि मुझे थोड़ा ग्रेवी और चाहिए। और इसको अच्छे से चला करके हम ढक देंगे इसको तीन से चार मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम, पहले हाई फ्लेम कर दीजिए थोड़ी देर के लिए, फिर मीडियम फ्लेम कर दीजिए और बीच बीच में इसे चलाते रहिए। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनी थी ना कि पूछिए मत। इसको चावल, रोटी, पराठे के साथ खाइए। चावल के साथ बहुत टेस्टी लगता है और रोटी के साथ। और इसको ढक देंगे हम। देखिए सब्ज़ी अब कितनी टेस्टी दिख रही है।
आप लोग भी इस इस तरीके से एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। बहुत यम्मी बनता है ये सब्ज़ी। अब पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.